जो हमारे देश की औरतों की, हमारे देश की जो औरतें हैं उनकी संरक्षण के लिए क्या ये ज़रूरी नहीं है कि हम कानून में, इस कानून में भी बदलाव करें? जिस तरह मोदी जी, अमित शाह जी, योगी जी ने जो है देश की कानून में बहुत सारे संशोधन किए, अगर वो देश के हित के लिए, अगर धारा 370 देश के हित के लिए, अगर तीन तलाक देश के हित में, देश के अवाम के हित में है, और अगर प्रदेशों का नाम, शहर के नाम जो परिवर्तित हुए, अगर वो देश के हित में है, अच्छी बात है। मैं किसी पार्टी का नहीं हूं, मैं देश का हूं। अगर देश का हित और देश का भला हो रहा है इन सब सारी चीजों से, तो अच्छी बात है, खुशी की बात है। मैं यही कहना चाहूंगा कि प्लीज जिस तरह आप लोग देश हित के लिए सारे अगर नियम कानून बदले हैं या बनाए हैं, तो वैसे ही औरतों के संरक्षण के लिए, देश को रेप मुक्त करने के लिए आप ये नियम कानून बनाइए कि जो शख्स, जो व्यक्ति रेप करता है उसको सजाए मौत यानी फांसी की सजा दी जाएगी, दूसरी कोई सुनवाई नहीं। रेप किया यानी आपको फांसी दी जाएगी। मैं यही कहना चाहूंगा, इससे हमारे देश की औरतें सुरक्षित रहेंगी। नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका ayaz khan। मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि हमारे देश के अवाम को, हमारे देश के लोगों को क्या हो गया है। कैसी हैवानियत, कैसी हरकतें, कैसी नीच हरकतें कर रहे हैं, बिल्कुल कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं ये कहना चाहूंगा, haidrabad जैसी हैवानियत सेम buxar में हुआ है। लड़की को अगवा किया गया, रेप किया गया और रेप करके गोली मारा गया, गोली मार के उसको जला दिया। तो देश में अगर ऐसी हैवानियत हो रही है तो मैं तो यही कहना चाहूंगा अपने देश के कानून को और कानून को जो चलाते हैं, जो हमारे राजनेता हैं, मैं उनसे यही दरख्वास्त करूंगा कि प्लीज आप लोग इस कानून में संशोधन कीजिए, इस कानून में परिवर्तन कीजिए। ये देश की बच्चियों के लिए, देश की औरतों और महिलाओं के लिए हित में होगा, हमारे देश के हित में होगा, तभी हमारे देश की नारी, हमारे देश की बच्चियां सुरक्षित रहेंगी। बहुत सारे नियम कानून बदले हैं, बहुत सारे संशोधन हुए। अभी ये haidrabad में हुआ, फिर मुझे buxar में सुनने को मिला, फिर उसके बाद मुझे मैंने उड़ीसा और हरियाणा हरियाणा में भी सुना है ऐसी घटनाएं। तो देश में ऐसी जब हैवानियत हो रही है तो मैं कहता हूं कि देश में ऐसा नियम कानून बनाना चाहिए। अगर मैं गलत बोलता हूं तो प्लीज आप लोग जरूर मुझे बोले, खान ये गलत बात है। मैं यही कहना चाहूंगा कि हमारे देश के सरकार को एक ऐसा नियम कानून बनाना चाहिए जो औरतों की संरक्षण करे, सिर्फ बोलने से नहीं। कर ही कहना चाहूंगा कि सिर्फ मेरे बोलने से नहीं होगा, मैं आप सभी से कहना चाहूंगा, अपने पूरे देश की आवाम से, अपने पूरे देश की जनता से मैं यही कहना चाहूंगा कि प्लीज आप सभी लोग जाग जाओ और ये नारा भरो कि देश के कानून में संशोधन होना चाहिए, खास तौर से उस कानून में कि जो व्यक्ति, जो शख्स रेप करता है उसको सजा दिया जाए। अगर मुझे लगता है कि पूरा देश अगर इसके साथ दे, अगर पूरा देश का एक नारा हो जाए, तो मुझे लगता है ये कानून बहुत जल्द बनेगा, बहुत जल्द बनेगा। तो प्लीज आप लोग जो है उठिए, जागिए, सतर्क हो जाइए।